Mitron Jai Siya Ram. मित्रों, हम बात कर रहे हैं राहु की, राहु के गोचर की, जो vrish rashi से मेष राशि में होने वाला है। मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि राहु अभी तक vrish rashi में थे, अब वह गोचर करके जा रहे हैं मेष राशि में। तो आइए इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। बहुत स्वागत है आपका Hindu Jeevan Gyan चैनल में। मित्रों, 12 अप्रैल 2022, 12 अप्रैल 2022 दस बज के छत्तीस मिनट, दस बज के छत्तीस मिनट में राहु जो है vrish rashi से निकलकर मेष राशि में गोचर कर जाएंगे। चूँकि राहु वक्री चलते हैं तो वो मेष राशि से vrish rashi से मेष राशि की तरफ जाएंगे। अगर सामान्य कोई मार्गी ग्रह होता या मार्गी चाल चलता तो मेष से वृष की तरफ जाता, लेकिन राहु हमेशा उल्टा चलते हैं तो वृष से मेष की तरफ जा रहे हैं। तो मित्रों, राहु की बात करें, अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्य विमर्दनम सिंह का गर्भ संभूतम तम राहुम प्रणमाम्यहम। चंद्र और आदित्य का मान मर्दन करने वाले राहु, जिनकी काया आधी है, बावजूद इसके वो चंद्रमा और आदित्य, सूर्य और चंद्रमा दोनों के मान का मर्दन करते हैं। आप सोच लीजिए इनका पावर। इनमें शनि, शनि के भी गुण पाए जाते हैं। यह खुद बहुत शक्तिशाली है, बहुत ही रहस्यमयी ग्रह है। प्रसन्न हो जाए तो रंक से राजा और नाराज हो जाए तो राजा से रंक। यह राहु की खासियत है। मित्रों, मेष राशि पे इसका क्या प्रभाव होगा, इसका वीडियो पहले आ चुका है। आज हम लोग बात करेंगे vrish rashi के बारे में कि इस गोचर का vrish rashi वालों पे कैसा प्रभाव पड़ेगा। तो आइए vrish rashi वालों, हो जाओ तैयार, राहु आपको करने वाले हैं माला माल। मित्रों, बहुत दिनों से vrish rashi में राहु चल रहे थे और इस समय vrish rashi के जातकों ने जितना दुख उठाया है, जितनी पीड़ा झेली है, राहु के प्रभाव का जितना कष्ट झेला है, इन सब से निवृत्ति का समय आ गया है। क्यों? क्योंकि राहु अब आपकी राशि को छोड़ कर जा रहे हैं। राहु जहाँ बैठते हैं उस जगह पे परेशानी पैदा करते हैं। तो अब राहु आपके राशि से निकलकर मेष राशि में चले जाएंगे 22 अप्रैल से। तो इस गोचर से आपका जीवन ही बदल जाएगा। मित्रों, सबसे पहली बात तो यह है कि जब यह विदाई होगी, जब vrish rashi से मेष राशि में विदाई होगी, तो राहु जाते जाते अपने स्वभाववश जब आते हैं तो बहुत कुछ छीनते हैं, जब जाते हैं तो बहुत कुछ देकर जाते हैं। तो अब यह आपको बहुत कुछ देने वाले हैं।
राहु आपको आर्थिक रूप से मालामाल करने वाले हैं। राहु मानसिक रूप से आपको आ, आपके परेशानियों का, मानसिक परेशानियों का अंत करने वाले हैं। राहु आपको शारीरिक स्वास्थ्य प्रदान करने वाले हैं, निरोगता प्रदान करने वाले हैं। मित्रों, राहु, यही राहु आपको आध्यात्मिक धन से भी मालामाल करेंगे। आप आध्यात्मिक रूप में श्रेष्ठ प्रगति करेंगे, चाहे वो पूजा पाठ का विषय हो, ध्यान लगाना हो, इन सब में राहु आपकी बहुत मदद करेंगे। और ऐसे राहु आपको अचानक से धन लाभ करा देंगे। आपने जहाँ सोचा नहीं होगा वहाँ से भी धन की प्राप्ति हो जाएगी। कई दफ़ा जब हम लोग यह ज्योतिष लोग यह कहते हैं अचानक से आपको धन लाभ होगा, तो आदमी सोचता है कहीं से गड़ा हुआ धन तो नहीं मिल जाएगा। ऐसी बात नहीं होती। यदि आपका कोई पुराना पैसा कहीं फंसा है, यदि आपको किसी, आपने किसी को कर्ज दिया है वो कर्ज नहीं मिल पाया, या यदि आप शेयर, लॉटरी, जुआ, सट्टा में इंटरेस्टेड रहते हैं, उधर आपका झुकाव है या उधर आप पैसे लगाते हैं, तो उधर से आकस्मिक रूप से आपको धन लाभ होगा। हालांकि मैं आपको यह सलाह नहीं दूंगा कि जुआ और सट्टा में आप खुद को इंडल्ज करें, लेकिन शेयर मार्केट में यदि आप पैसे लगाते हैं तो यह आपके लिए बहुत उचित समय है आपको लाभ प्राप्त होने का। मित्रों, vrish rashi के जातक चाहे वो जिस वर्ग के हों, व्यवसायी हों, विद्यार्थी हों, नौकरी पेशा हों, हर तरह से आपके लिए अच्छा समय है। व्यवसायी को कम संघर्ष में ज़्यादा लाभ होगा, विद्यार्थियों को कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सफलता मिलने लगेगी, और यदि कोई नौकरी वर्ग का आदमी है तो उसकी पदोन्नति निश्चित है इस पीरियड में। आपके, आपको आर्थिक लाभ होगा। वैसे यह भी होता है कि अप्रैल में लोगों को एरियर मिल जाते हैं, इंक्रीमेंट मिल जाता है, तो यदि यह सामान्य रूप से मिलता है और 12 अप्रैल के बाद यदि यह आपका ड्यू है तो आपके इंक्रीमेंट ज़्यादा अच्छे लगेंगे। मित्रों, प्रौद्योगिक क्षेत्र के लोगों का विशेष विकास होगा, उनको बहुत लाभ मिलेगा। सेल्स के लोगों को बहुत फ़ायदा होगा, मार्केटिंग के लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। यदि आप शादीशुदा हैं तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा होगा। यदि आप सिंगल हैं तो आपके वैवाहिक जीवन के शुरुआत का समय होगा। आपका रोमांस का भी जीवन काफ़ी अच्छा चलेगा। इस तरह से मैं यह देख रहा हूँ कि vrish rashi वालों को ओवरऑल बहुत अच्छा फल मिलने जा रहा है। जितनी भी मुश्किलें आपने झेली, अभी जो आप गुजर रहे हैं मुश्किल भरे समय से, इंतज़ार करें बस 12 अप्रैल तक, उसके बाद आपकी तकदीर बदलने वाली है। मित्रों, करना क्या है कि केसर का तिलक लगाएं। यदि आप केसर का तिलक लगाते हैं तो आपको और लाभ होगा। आशा करता हूँ यह जानकारी आपके लिए लाभप्रद साबित होगी। जय सिया राम।